आप लोग आगे आजाईए चाया में अच्छा रहेगा आपके लिए खास चाया का इंजाम किया है आईए आगे नमस्कार साथियों आज ये क्विशेश कारिक्रम हमारे वरिष्ट नेता और महासचिव मुकुल वासनिक जी अमारे हर्याना के पूर्व मुख्यमंत्री भुपेंदर सिंग हूडा जी हर्याना के PCC प्रेजिडेंट उदेभान जी महासचिव प्रभारी करनाटका हमारे रंदीप सिंग सुर्जेवाला जी क्याप्टन अजय यादव जी किरन चौधरी जी और आपके सामने मंच पर जो शक्सियत बैठे हैं वो आप उनसे परिचित हैं चौधरी विरिंदर जी और हेमलता जी आप सबका स्वागत है प्रेमलता जी आपका स्वागत है कारिक्रम को आगे भढ़ाते वे अब चौधरी विरिंदर जी का तो मैं परिचे दू तो ये मेरे लिए अच्छी बात नहीं होगी उनको सब जानते हैं पूरा देश जानता है और सर छोटु राम कोई 20 शताबदी के बहुत बड़े किसान नेता तो थे ही लेकिन आज 21 शताबदी में भी उनके चर्चे और उनके किस्से सुनके हम सब बड़े हुए हैं आज भी उनी के चर्चे चलते हैं पूरे हिंदोस्तान में सर छोटु राम के नाम से सब वाकित हैं मैं कारिक्रम को आगे बढ़ाते वे मुकुल वासनिक जी और PCC अध्यक्ष रहे करूंगा कि चौधरी विरंदर सिंग जी का स्वागत करें फटका आप फटके देदीजिए हुड़ा जी को भी जो कैमरास के आगे कोई खड़े मत रहिए बैट जाए हुआ है हुआ है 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 इसको पटके देदीजिए है कि कि अब कि किसी और से ने कि जिन्दा वाब Buddhist मुखळवासनिक जिसे मैं आग्रे करूंगा कि वो यहां आएं और करें नांठी हैं turn कि मुकुल वासनिक जी से मैं अग्रह करूंगा कि वो यहां आएं और अपने विचार रखें कि अज़िए और अब प्रेम लिता जी का हम लोग कॉंग्रिस परिवार में स्वागत करते हैं एक्स एमले भी हैं और सब जानते हैं उन्हें जानी मानी चहरा हैं मैं उदेभान जी से मुकुल वासनिक जी से हुड़ा साहब से रंदीप सुर्जेवाला जी से आग्रह करूंगा कि उनका आपचारिक स्वागत करें दिनाबाद दिनाबाद हरी से बढ़ाद हर्याना प्रदेश कॉंग्रेश कमेटी के सम्माने तद्यक्ष उदेभान जी जिनका जहां पर भारतिय राश्ट्रिया कांग्रेस में प्रवेश हो रहा है वे चाउदरी बिरंदर सिंग साब हर्याना के पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस के वरिष्ट नेता भुपिंदर सिंग हुड़ा जी अखिल भारतिय कॉंग्रेस कमेटी की सचीव कुमारी सेलजा जी अखिल भारतिय कॉंग्रेस कमेटी के महमंत्री रंदीप सुर्जेवाला जी किरन चौदरी जी कैप्टन अजय सिंग यादव जी प्रेमलता जी राजिंदर कौर भटल जी नासिर हुसेन साहब पवन खेडा जी और यहां पर उपसित सभी कॉंग्रेस के सम्मानित नेतागन और यहां चौदरी बिरंदर सिंग जी के साथ आज जो यहां पर कॉंग्रेस में प्रवेश कर रहे हैं वे सभी सम्मानित भाईयों बहनों और नौजवान साथियों चौधरी बिरंदर सिंग जी तो अनेकों वर्षों तक के हमारा ही एक हिस्सा रहे कुछ समय के लिए कही और जरूर चले गए लेकिन मैं नहीं समझता हूँ कि एक पल के लिए चौधरी सहाब कभी कॉंग्रेस से अलग हो पाए हो और कभी हमने भी नहीं माना कि चौधरी बिरंदर सिंग जी हमारे से कही दूर चले गए आज उनका यहाँ पर कॉंग्रेस में प्रवेश करने के लिए कॉंग्रेस अद्याक्ष मानेनिया मलिकारजुन खरगे साब उपस्तित रहने वाले थे लेकिन किसी कारणवश उन्हें अचानक करनाटक जाना पड़ा और इसलिए वो यहाँ पर नहीं आ पाए जो चुनावतिया आज मुल्क के सामने है हमारे सविधान के सामने है हमारे लोकतंत्र के सामने है वो सारी स्तिती को जानकर चौदरी विरंदर सिंग जी ने फिर एक बार तै किया कि कॉंग्रेस के तिरंगे के नीचे आना होगा मिलकर काम करना होगा सोनिया गांडी जी राहुल गांडी जी खर्गे साब के साथ मिलकर यहां पर राश्ट्री स्तर पर कॉंग्रेस को मजबूत करने के लिए अपना योगदान देना होगा और हर्याना में भी जहां पर पिछले कुछ सालों से पूरी तरह से अराजकता का माहूल बना है वहां पर फिर एक बार कॉंग्रेस को कैसा हम सशक बना सकते हैं मजबूत बना सकते हैं और कॉंग्रेस की हुकूमत कैसे हम हर्याना में ला सकते हैं उसमें अपना योगदान देने के लिए चौदरी बिरंदर सिंग जी प्रेम लता जी यहां पर कॉंग्रेस में आये है इनके सुपुत्र तो कुछ दिन पहले ही हमारे बीच पहुच गए और मैं समझता हूँ कि कॉंग्रेस को इनके आने से जरूर बल मिलेगा राश्टिय स्तर पर बल मिलेगा हर्याना में बल मिलेगा और मैं अपने आपको गवरोणवित महसूस करता हूँ कि एक ऐसा व्यक्ति जो जबान पर जो आता है वहीं दिल में रखता है एक ऐसा आदमी जो ये मानता है कि व्यक्तिगत स्वार्थ के उपर ये पार्टी और राश्ट्र का हित होता है उसको देखकर आज फिर चौदरी साब कॉंगरिस में आए मैं दुबारा उनका यहां पर दिल के गहराईयों से स्वागत करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद जुक्तिवाद अब जुक्तिवाद मैं चौदरी गुपेंदर सिंग हुडा जी से आग्रह करूंगा कि वो अपने विचार रखेंगा कि आप कि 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 अब यहां प्रदेश कॉंग्स कमेंटी की अद्दक्ष चाओदरी उदेवान जी और हमारे महामंत्री मुकुल वासिक जी वासिक जी अभी अभी कि इस्ट एंड वेस्ट होम इस दा बेस्ट यह पुरानी कावत सावित करते हुए अपने घर बाप्सी में आये मेरे भाई तो बिरिंदा सिंग जी मिसिस बिरिंदा जी रंदीप सुर्जेवारा जी शेल्जा जी और हमारी बेहन राजिन कोई जी खेडा साब और हमारे सभी साथी तो यहां बैठे हैं वैं उपस्तित सभी सजनों वैं देवियों देखिए जब कोई व्यक्ति जाता है बहुत दिन के बाद घर वापिस होती है तो सब को खुशी होती है आने वाले को भी और जिस घर में आते हूं को भी आज बेंदा सिंग की और सभी इन के साथ मैं स्वागत करता हूं और जैसा मुकल जी ने कहा कि आज समय ऐसा है कॉंग्रस को दूरूत है देश को दूरूत है सभीधान बचाने के लिए लोगतंतर बचाने के लिए सब 36 व्रादी के होके अपनी ताकत बढ़ाने की जुरूत है जब हमारा सभीधान बचेगा और चस्ट मैं ये मेरे तो भाई हैं बड़े भाई आरे आर महस्ता आचाका कई रंदीप संह इसा-बश्यवाला जी क्याएं करोंगा कि की वह आकर अपने वीचाबडि आदर के योगे भारतिय राष्ट्रे कॉंग्रेस के सबसे वरिष्ट महासचिव श्री मुकुल वासनिक जी भारतिय राष्ट्रे कॉंग्रेस की महासचिव कुमारी शेलजा जी हर्याना में विपक्ष के नेता पूर मुख्य मंत्री आदर्णिय चौदरी भूपेंदर सिंग हुड़ा जी प्रदेश कॉंग्रेस कमेटी के अध्यक्ष आदर्णिय उदेभान जी मंच पर विराजमान बैक्वर्ड क्लास अखिल भारतिय कॉंग्रेस कमेटी के ओबी सी सेल के चेयर परसन कैप्टन अजय आदव जी पूरव स्पीकर पूरव विपक्ष की नेता आदर्णिय किरिन चौदरी जी हमारे सांसत भाई जिन्होंने अब इस्तीफा देखर भारति राष्ट्रे कॉंग्रेस ज्वाइन की बिजेंद्र जी पंजाब की पूरव उप मुख्य मंत्री राजिंद्र कॉर भटल जी आदर्णिय मंच और हजारों की संख्या में मौजूद पूरे हरियाना से आए चुनिंदा सभी नेतागन मैं आप सब का भारतिय राष्ट्रे रांगन में जैसा मुकलवास्निक जी ने कहा आदर्णिये सोन्या गांधी जी की और से आदर्णिये खड़गे जी की और से आपका बहुत-बहुत कोटी-कोटी स्वागत करता है आदर्णिये चौदरी बिरिंदर सिंग जी आदर्णिये श्रिमती प्रेम लता जी हमारे भाई बिजेंदर जी और आप सब जो आज यहां आए हैं मैं आप सब का भी हर दे की गहराईयों से कोटी-कोटी धन्यवाद और स्वागत करता हूँ मेरे लिए मेरे लिए एक भावुक्षन भी है क्योंकि परिवार के बड़े परिवार के बुज़र्ग जिनको देखकर राजनीती में एक-एक कदम आगे बढ़ाया और जिन से बहुत कुछ सीखा चौदरी बेरिंदर सिंग जी से किसी वज़े से वो परिवार के सदस्य नहीं पर उसके बावजूद भी उनका सने उनका प्यार उनका मारक दर्शन लगातार साथ रहा और आज फिर वो परिवार के सदस्य हैं मुझे लगता है कि इससे भावुक और इससे गौरवानवित शन शायद व्यक्तिगत तोर से मेरे लिए नहीं हो सकता आपका बहुत-बहुत स्वागत एक अनुसरण का विश्य है मुझे मालूम है कि एक यू आयू में उननिस सो सत्तर में जब कॉंग्रेस पार्टी केवल दो सीट जीती थी तो उस समय भी चौदरी बिरिंदर सिंग जी ने कॉंग्रेस का पर्चम उननिस सो सत्तर में लहराया था तीन सीट जीती थी ओस्वाल जाए से संसद के चुनाव में भी और विधान सबा के चुनाव में भी कॉंग्रेस मजबूत होगी मुझे अब भी याद आता है मैं मेरी बात को पूरी करूं कि जब किसानों का संगर्ष चल रहा था तो चाहे आप भारती राश्टिये कॉंग्रेस और किसान संग्ठनों का हिस्सा नहीं थे पचौधरी बिरिंद सिंग जी वो व्यक्ति हैं जिनोंने ये सास दिखाया कि अपनी स्वम की उस समय की पार्टी की लाइन तोड़के वो किसानों के साथ खड़े हो गए जब हमारी पहलवान बेटियों के साथ अपमानित व्यवार हो रहा था तो ये नौजवान सांसर बिजेंदर वहां बैठे ये सब बाते चोड़कर पार्टी की लाइन तोड़कर एक बार फिर हरियाना की बेटियों के साथ खड़े हो गए ये व्यक्ति के चरित्र को दर्श आता है और शायद इसलिए एक बार फिर ये जुड़ाव सुनिश्चित था ये प्रभू ने लिख रखा था ये गाओं केडे ने लिख रखा था और आज फिर ये जुड़ाव हुआ है मैं आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं व्यक्तिगत तोर से भी और भारती रा दन्यवाद रंदीब जी जी मैं आगर्य करूंगा चौदरी विरंदर जी से कि वह अपने दोशब्द आपके सामने रखें आप कर दो कर दो बात कर नहीं है बोल जाओंगा तुम अपने रहने दोने आप सभी साथी जो यहां आए हैं सिर्फ हर्याना भर से नहीं बलके दिल्ली से भी हमारे साथी आए हैं पश्मी उत्रपदेश्चे भी आए हैं राजस्थान से सभी साथी हैं पंजाब से भी मैं सबसे पहले आपका धन्वाद करता हूं और आपसे कि मैं यह समझता हून कि आप भी मेरे जैसे मैं कर रहा हूं कोंग्रeस के शामिल होने जितने भी हमारे कॉंग्रिस के नेता भाई मुखल वातनिक का और हमारा तो बहुत लंबा सफर रहा है और सिर्फ पार्टी में नहीं सेर करने में भी हम और जनल सेकरेटरी हमारे बहुत ही जन्होंने अभी बात कही रंदीब जी हमारी बेहन शेलजा जी अब मैं आपको बताओ हमारी बेहन क्यों है ये ये अभी बैठी कह रही थी कि पालवां से भी आ रहे हैं आदमी कि ये पालवां की बेटी है आपका पता होगा और हर्याना कॉंग्रेस के विपक्ष में जो नेता हैं भाई बुपेंदर सिंग जी हर्याना में विपक्ष के नेता यह नहीं बलके हमारे लगबग 10 साल तक हर्याना के मुख्य मंत्री है और ये भी मेरे भाई हैं उद्यभान जी जो हमारी हर्याना की कॉंग्रेस की यूनिट है उसके अध्यक्ष है राजिंदर कौर जी भठल ये पंजाब की पूर मुख्य मंत्री हैं और और अगली ताली इस बात की बजानी है कि जड़े अपना अर्याना पंजाब नेरा नेरा हो है वहीं से अमेले बंती दी है तो ये भी हमारी बेहन है और कैप्टन अजय सिंग जी हमारी बेहन किरन चौदरी जी डॉक्टर साब जो असलम नासर हुसें डॉक्टर ये सचिव हैं और खड़के जी के साथ जो अध्यक्ष है हमारे उनके साथ काम करते हैं और किरन जी का नाम हो गया ना पवन खेडा जी पवन खेडा जी की वाग पटुता कॉंग्रिस के बहुत से च्छटे हुए जो लोग हैं जिनको वाग पटुता में बीजेपी को हराने की शमता है और इसके साथ साथ मेरी दर्मपत्नी भी हैं हाँ और मेरा बेटा भी है मेरा बेटा मेरी दर्मपत्नी रनदीप मेरा भाई मेरे मामा का छोरा और वो पेंदर सिंग उड़ा मेरी बुआ का छोरा हाँ और हमारी बेहन शैल जा ये पालमा गाम हमारा गोती गाम है और यहीं से ये प्रभुवाला गई है इनके मुज़ूर्ग और जैसे मैंने बताया के पूरा कुणबा और अगर बीजेपी को कोई कटाश करना पड़ेगा कल तो ये कहेंगे परिवारवाद यह निए उसका परिवारवाद तो ये के एक सो चालिस क्रोड भी मेरा परिवा हमने हर्याना की राजनीती में लोगों का साथ दिया है लोगों ने हमारा साथ दिया है इसलिए हम यहां बैठे है कोई खेरात में नहीं और आपने दस साल में हर्याना में यह किया कि कोई बनाया है नहीं अपना अब जब नहीं बनाया अपना आज आप मेरे से पूछोगे कि विरिंदर सिंग कॉंग्रिस में क्यों मैं दो बात आपको कहूंगा एक तो ये कि बहुत से साथियों ने इस्ट्यार भी लगाए हुए मेरे गाड़ियों पर के घर वापसी मैं यह कहता हूं घर वापसी के साथ साथ घर वापसी तो अलग चीज़ है विचार धरा की वापसी है यह विचार धरा की वापसी और मैं इसलिए ये बात किया रहा हूं कि मैंने मानेताओं को निभाया है जिस दिन पहले दिन मेरा मन बना कि मैं कॉंग्रेस पार्टी में जा के अपनी बात कहूं तो मेरे को जैराम रमेश जी से मेरा संपर्क पहले पहली बार हुआ और जैराम रमेश जी से जब मैंने अपना जिकर किया तो उनके शब्द थे ये जो मैं दहुराना चाहता हूं जिसकी जुरूर्द है इस देश की पॉलिटिक्स में इस देश के प्रजातंत्र में जैराम रमेश जी कह रहे थे कि आप बेशक विपक्ष में रहे हैं मतलब कॉंग्रेस के विपक्ष में लेकिन आपकी प्रेजन्स आपकी उपस्त थी भारतिय जनता पार्टी में एक ग्रेशियस बात थी आपने कोई छोटी बात किसी नेता के बारे में और किसी पार्टी के बारे में नहीं कही और आज भी मैं ये बात कहता हूं कि इस देश के जो प्रजा तंतर से जुड़े हुए लोग हैं जो आपने आपको नेता और बड़े नेता की संग्या देते हैं उनको भी व्यवारिक रूप से कुछ मानेताएं हैं कुछ गरीमा है उसको निभाना चाहिए और अगर हम इन मानेताओं क प्रजा में को निभाएंगे तो हमारा देश मद्बूत होगा तो इसलिए मैं ये बात कही कि मैं घर वापसी तो है लेकिन विचार धारा की वापसी है और विचार धारा की वापसी इसलिए मैं कल मेरी धरंपत्नी से कह रहा था मैं ये एक जो हमारा राष्ट्रिय गान है जन्मन गण मैंने का इसका मतलब समझा ये इन्दी में थोड़ी सी मेरे से ज्यादा तेज है हाँ और उसके आगे है अधिनायक जन्मन गण अधिनायक इसका मतलब ये के आजादी के बाद इस देश के करंधार इस देश पे राज करने वाले राजनितिक दल या राजनितिक नेता नहीं बलके जन्ता है प्रजा है इस देश पे राज करने वाली ये रिपब्लिक है रिपब्लिक को इन्दी में क्या बोलेंगे ये गणतंत्र है और गणतंत्र में लोग ही जिसको डिक्टेटर बोलते हैं अगर कोई गाने की शब्दों को देखे तो इस देश के सबसे बड़े जो डिक्टेटर की जिसको हम संग्या देते हैं वो इस देश के नागरिक हैं इस देश के गणतंत्र के लोग हैं और इनी आधार पे डॉक्टर भीमराव अम्बेड करने इस सम्विधान की रचना की थी और सम्विधान और गणतंत्र पारलियमेंटरी डिमोक्रेसी ये अगर बचानी हैं तो देश को उठना पड़ेगा देश के साधारन से साधारन आदमी को उठना पड़ेगा मैं सिर्फ वोट की बात नहीं कहता मैं वो बात कह रहा हूं जिससे ये देश लड़ना चाहता है अपने सम्विधान को बचाने के लिए अपनी मर्यादित राजनिती को बचाने के लिए अगर ये चाहते हैं तो इस किसम की संरचना करनी पड़ेगी बहुत से लोग बड़ी-बड़ी बात करते हैं आप कहोगे कि आप भी दस साल भारतिय जनता पार्टी में रहे मैं आपको सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ जिस दिन मैं कॉंग्रिस से विदा लेके गया मैं श्रीमती सोनिया गांदी से मिलके गया था मेरा मैं उनसे शमाई आचना करके गया था कि किसी कारणवश मुझे भारतिय जनता पार्टी में जाना पड़ रहा है और जिस दिन अपनी कैबिनेट में लिया उससे पांच घंटे पहले मुझे बुला के कहने लगे कि बिरिंदर सिंग जी आपका राजनितिक सफर मैं ने का जी राजनितिक सफर तो बहुत लंबा हो गया 42 साल कॉंग्रिस में रहा हूँ और मैं आपको सिर्फ इतना बताना चाहता हूँ कि मैं उन राजनिताओं या उन राजनितिकों में नहीं हूँ जो एक पार्टी छोड़के दूसरी पार्टी में आके अपनी पैंट जमाने के लिए दूसरी जिस पार्टी को छोड़का है उसके बारे में उसके निताओं के बारे में आप शब्दों का इस्तेमाल करें मैं आपको भी ये कहना चाहता हूं कि मैं श्रीमती सोनिया गांदी से मिलके हैं हूं और जितना विश्वास और जितना आशिरवाद राजीव गांदी जी ने और उसके बाद श्रीमती सोनिया गांदी ने मुझे दिया है मेरे मैं जिस पार्टी में दस साल रहा हूँ उसके लिए भी कभी घटिया बात नहीं करूँगा इस राजनिती को बंद करना चाहिए इस देश में जो घटिया बात करते हैं जिनकी सोच इस बात से है कि हम अपने उपरवाले को खुश कैसे करें मैंने उपरवालों को नराज करके राजनिती की है हाँ और मैं यह देखता था कि मेरे को क्यों निकाल देते जल्दी हाँ जब मैं किसान के साथ खड़ा था किसान भाई मेरे को आके किसान ही उनके संयुक्तिसान मोर्चा के भी कुछ साथी मेरे को आके बोलते थे कि सरकार ने बात करनी बंद कर दी बिरिंदर कि बात सुनते हो कम से कम इसे बात कर लो कुछ निपटारा हो जाए कि निपटारा की मैंना कोशिश की कूछ और आखिर मी MSP की बात जब हुई तो सरकार ने का नहीं उसके बाद मैंने का और कुछ बताओ तो उन हमारे जो किसान भाई आये थे आंदोलन में जो शामिल थे उन्होंने का इतना तो करा दो के चाए बार बेचो चाए बीतर बेचो एक एक बेंचमार्क जिसको बोलते हैं वो स्थापित कर दो उससे कम हमारी जिनस नहीं पिकनी चाहिए फिर हम बार भी बेच लेंगे अंदर भी बेच लेंगे मैं आपको इमानदारी से बताता हूँ यही है जिसको मैं कहता हूँ कि हमारी सोच भारतिय जन्ता पार्टी की सोच और कॉंग्रेस की सोच में अंतर जब मैंने ये सुझाव रखा किसान का कि वो यह के रहा कि बेंच पार तो बता जो कि इस से कम कोई नहीं खरीदेगा चाप बार हो चाप बीतर हो जो पांच लोग वहाँ बैठे थे कूद के पड़े कूद के हाँ मैंने का क्यों कूदे उनके मूँ से निकल गया अरे चौदरी हम खरीदने के लिए जिस बासे हम खरीदेंगे उससे खरीदेंगे हम कोई न्यूं नहीं करते मैं मगा बेड़ा गर्क है जिसने हां ये कोई इनसाफ नहीं है और आज भी मैं इस बात को कहता हूं कि हमारे एक नौक में क्रिफॉर्म हुए नर्सिमरावजी के समसेले के 33 साल 24 साल हो गए क्या मिला एक किसान को क्या मिला एक गरीब कमेरे वर्क को आज मैं कॉंग्रिस के मंच से ये बात कहता हूं कि इस देश की 70 प्रतीशत आबादी जो अपना खून पसीना बाके मेहनत कर आती है चाहिए वो किसान के खेत में और चाहिए वो हमारा कमेरा वर्क हो उसको इंसाफ नहीं मिला और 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 उस इंसाफ के लिए हमारा जो गोशना पत्रा आज तो मेरा भी हो गया कल तक तो नहीं था ना जो हमारा गोशना पत्रा आया है उसके अंदर एक एक बिंदु मैंने देखा है और उस बिंदु पे कई बार तो गोष्णा पतर आते हैं बिंदु अटके के अटके रह जाते हैं लेकिन अब कि बार जिसने बिंदु बनाए हैं उन बिंदु ही कुरांती ला सकते हैं और उन्होंने कह दिया कि MSP कानून बढ़ाएंगे मेरा उन से थोड़ा बहुत सूत बैठत मैं उन्हें नहीं कोंगा जी इतना पदा जो किसान बाजा बाजा फिर नहीं बहीं मेरी गोजगरम हो यहीं ठीक देजाएं यहीं बात कमेरे वर के लिए तो यह यह जो बास्टिकता है इससे भारते जनता पाटि तो कोसों दूर और कोसों दूर इसलिए है कि उनका किसान प्रेम उनका गरीब प्रेम मैंने बहुत नजदीक से दिखा है इसलिए कह सकता हूं मैं प्रेम लाम की चीज नहीं है यह जो सनी में देखो ना इसमें रोए है ना यह औरत रोएं चाह आदमी रोएं तो उन तो रोड़ा किया होगा फोटू किच्वानी है एक एक कोई वह आती है दवाई ग्लिसरीन वह लादेर पर तो इनके तो ग्लिसरीन लालागर होएं यह गरीब के लिए और दूसरों के लिए इनसे उमीद मत रखो और मैं आपसे दावे से कहता हूं कि इस देश में करवट बदल रहा है मत दाता बावन साल होगे इस दंदे में अच्छा जोच्छी बन सकता हूं मैं राजनीती का यह जो यह बदलाव है यह राजनीतिक दल यह राजनीतिक नेताओं की वज़े से नहीं यह इनके कुक्रमों की वज़े से इनकी गलत नीतियों की वज़े से और बदलेगा और जब भी पल्टा लगेगा इस देश का मत दाता इस देश का यूवा इस देश की हमारी बेहने ये लगाएंगी पल्टा और पल्टा लगने को तयार है डेड़ महिने से मैं भी देख रहा हूँ और पल्टा जब लगेगा राहुल गांधी जी की बात करते हैं मेरा बेटा एंपी है ये इनके साथ एक कमेटी में एक दिन कहने लगाए ये अक डैडी मजा मैं बता ये राहुल गांधी गांधी परिवार की जो सक्षित है जो उसका करिश्मा है ये आसाम में जब भी लखों लोग उड़ी सामा जाओ जब भी लाखों लोग और अर्याना पंजाब में आवे तो खेत में भी होए ट्रेक्टर ट्रॉल्ली पे भी होए ट्रक में भी होए राजस्थान में जाओ तो और तेरा आदमियों की ये क्यों है ये इसलिए मैं इसलिए बताता हूं कि आप समझो पंडित जवारलाल नहरू के बारे में जिस तरह बात करती है भारती है जनता पार्टी बड़ी बड़ी बात करती है मैं आपको एक किसा सुड़ाता हूं फिर देख लेड़ा कि पंड़त जी किसे बड़ा कोई आदमी इस देश में हुआ या नहीं एमजाबाद से चुनाव अधित यागनि कि वह हमेशा इंडिपेंडिन्ट निर्दलिये चुनाव लडते थे और हमेशा जीत के आते थे बावन में जीते शतावन में जीते बासट का जो चुनाव था उसमें कांगरेस के जो केेमी आट से वह अधिappelle से लेया पंड़ जी आ जिसी नहीं उत्या किसी लाल यागनिक देखिए महांता राजनिती इन मुल्यों की होती है पंड़त जी ने उसी समय अपना भाशन बंद किया और कहा के इंदू लाल यागनिक से अच्छा कोई आज में नहीं हो सकता सब इसको वोट देना मुझे मेरी पार्टी की दूरुत में और यहां बड़ी- जी रंदीब जी कहांगे वो अपने कैप्टन साब हां कैप्टन साब और किरण जी यह बात तो आज लंबी हो जाएगी मेरे को दस दिन में पंदरा दिन में एक ताइम दे दो दो तीन लाख लोग कठे करेंगे हम करोगे ना उसे दिन इनका बोरिया बिस्तर बंदना हो जा जी धन्यवाद चौजी साब आप कारिक्रम का समाप्ति करते हैं आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद इतनी धूप में आप लोग इतनी देर तक खड़े रहे बैठे रहे जूजते रहे लेकिन अभी तीन महिने धूप में रहना है और संघर्ष करना है कॉंग्रेस को जित हालो हालो ये एक फोन को गया है कॉंग्र घर में अन्यवाद भ लेकिन को एक को ऑनी और संते हैं है